खबरों की फहरिस्त में एक और बड़ी खबर आपको बताएंगे और ये बड़ी खबर उदयपुर से आ रही है। उदयपुर अहमदाबाद 6 लेन हाईवे की जमीन अवाप्ति से जुड़ा ये पूरा मामला है। इसमें हुआ है फर्जीवाड़ा। एडीएम ने उक्त मामले का खुलासा होते ही तहसीलदार को जांच सौंपी है। ऋषभ देव तहसीलदार वीरेंद्र सिंह को संपूर्ण प्रकरण की जांच कर रिपोर्ट के निर्देश दिए गए। खेती की जमीन को आबादी बताकर उठा लिया गया। 1 करोड़ 80 लाख का मुआवजा, बाद में उक्त जमीन को वापस अवाप्ति से मुक्त कर दिया गया। उक्त गड़बड़ी में लिप्त मंत्रालय कार्मिक पर भी गाज यहां गिर सकती है। जांच रिपोर्ट के बाद ही बड़ी कार्रवाई होगी। एनएचएआई के प्रबंध निदेशक हरीश चंद ने भी जांच के लिए कलेक्टर को लिखा था पत्र। इसके बाद हरकत में आया था जिला प्रशासन। जांच अधिकारी वीरेंद्र सिंह ने घपले से जुड़े दस्तावेज जब्त कर शुरू की जांच। खेती की जमीन को किस प्रकार से आवंटित की गई, 1 करोड़ 80 लाख का मुआवजा उठा लिया गया, बाद में उक्त जमीन को वापस आपते से मुक्त करा दिया गया। ये किस प्रकार का फर्जीवाड़ा रहा, गड़बड़ी रही। चूंकि अब इसमें जो कार्मिक है उसके ऊपर भी गाज गिर सकती है कि ये भी जानकारी आ रही है। जो मंत्रालय कर्मी है उनके ऊपर गाज गिरने की संभावना यहाँ पर प्रबल है। ये बड़ी जानकारी, जांच रिपोर्ट के बाद बड़ी कार्रवाई संभव इसमें दिखाई दे रही है। ये बड़ी खबर है इस वक्त की। एनएचएआई के प्रबंध निदेशक हरीशचंद ने भी इस बाबत पत्र लिखा है। कलेक्टर को पत्र लिखा गया है ताकि इसकी सही से जांच हो और विधि सम्मत जो कार्रवाई बनती हो कार्रवाई हो। उसके बाद हरकत में आया है जिला प्रशासन पत्र के बाद। जांच अधिकारी वीरेंद्र सिंह ने जांच भी शुरू कर दी है। यह भी एक जानकारी आपको दे दें। घपले से जुड़े जो दस्तावेज हैं उनको खंगाला जा रहा है और ये बड़ी कार्रवाई इस वक्त की उदयपुर से खबर आ रही है इस वक्त की जो हम आपको बता रहे हैं, ये बड़ी खबर है। उदयपुर अहमदाबाद 6 लेन हाईवे की हम कर रहे हैं बात। जमीन आवाती में यह फर्जीवाड़ा हुआ है।